हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है अच्छे होंगे। आज का वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आप लोग मेरे चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा और बेल बटन तो दबा दीजिएगा ताकि हेल्पफुल वीडियो आप लोग को मिलती रहे और उसका नोटिफिकेशन भी आप लोग को टाइम टाइम पे जाता रहे। तो ये स्टार्टिंग में आपके आगे फ्लैश हो रहा है चांद। जी हाँ, तो चांद से आप लोगों को याद आ रहा होगा करवा चौथ का। और करवा चौथ जो है आने ही वाली है, ट्वेंटी ट्वेंटी वाली करवा चौथ, जो कि हम लोगों के लिए बहुत स्पेशल होती है और कुछ बातें जानना भी ज़रूरी होती है इसके लिए। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं कि क्या ज़रूरत है करवा चौथ के लिए और कैसे कैसे किया जाता है और कब है, क्या मुहूर्त है, सारी बातें आज डिटेल में मैं आपको बताऊंगी। तो स्टार्ट करते हैं। करवा चौथ किस लिए किया जाता है? तो करवा चौथ यानी सुहागा सुहागिनों का दिन, यह कार्तिक मास की कृष्ण पक्ष की चतुर्थी को मनाया जाता है, यानी जो कार्तिक चढ़ता है उसके चौथे दिन ही ये व्रत होता है। अब तो करवा चौथ पूरे देश में मनाया जाता है, लेकिन उत्तर भारत में इसका महत्व बहुत है। यह व्रत सुबह सूर्योदय से पहले ब्रह्मकाल यानी सुबह चार बजे से रात को चांद निकलने तक रहता है। यह व्रत शादीशुदा महिलाओं के अलावा कुमारी कन्याएं भी कर सकती है, क्योंकि ऐसा माना जाता है कि अगर कुंवारी कन्याएं इस व्रत को करती है तो उन्हें मनचाहा वर मिलता है, यानी कि आपका जो मन है जैसा पति पाने की वो इच्छा आपकी जो है पूरी हो जाती है। इसीलिए आप लोग भी ये व्रत कर सकते हैं और अपना मनचाहा वर पा सकते हैं। इस व्रत में कथा सुनना और चांद के दर्शन करना ज़रूरी माना जाता है, जो कि बिना चांद को देखे आप जो है व्रत नहीं खोल सकते हैं। इस दिन महिलाएं सोलह श्रृंगार करती हैं और सोलह श्रृंगार बहुत ज़रूरी है और अपने पति की लंबी उम्र की कामना करती हैं। इसमें पूजा किसकी होती है, जो कि बहुत इम्पोर्टेंट है। इसमें पूजा होती है भगवान शंकर की, माता पार्वती की, कार्तिकेय की और हमारे गणपति जी की और चंद्रदेव की। तो इन सब की पूजा होती है इस दिन।
इस दिन आप लोग एक गलती तो बिल्कुल गलती से मत कीजिएगा। आप लोग ना इस दिन पानी पी सकते हैं, ना कुछ खा सकते हैं जब तक चांद नहीं दिखेगा। अगर आप लोग गलती से भी ऐसा कर लेते हैं तो उसका गलत इफ़ेक्ट पड़ता है आपके पति पर, आपके लव लाइफ पे, आपके फैमिली में। तो ये गलती बिल्कुल मत कीजिएगा। और भी कई सारी गलतियां हैं जो कि मैं आपको लास्ट में बताऊंगी। किस लिए की जाती है चांद की पूजा? चंद्रमा को सामान्यतः आयु, सुख, शांति का कारक माना जाता है। इसलिए चंद्रमा की पूजा करके महिलाएं वैवाहिक जीवन में सुख, शांति और पति की लंबी आयु की कामना करती है, यानी प्रार्थना करती है। सावधानियां जो हमें बरतनी है तो मैंने जैसे कि आपको बताया था कि मैं बताऊंगी। इस दिन आप भूल कर भी काला और सफ़ेद वस्त्र धारण ना करें, यानी कि आपका जो आउटफिट होगा वो आप काला और यानी ब्लैक एंड वाइट नहीं पहन सकते हैं। इस दिन लाल वस्त्र सबसे अच्छा माना जाता है, यानी कि इस दिन जो आपका आउटफिट होगा कलरफुल होना चाहिए, स्पेशली रेड कलर का होना चाहिए। अदरवाइज़ आप अपने वेडिंग का जो वेयर था, आउटफिट था, वो भी पहन सकते हैं, यानी आपका जो शादी का जोड़ा है वो भी पहन सकते हैं। इस दिन आपको जितना आप जो है श्रृंगार करें यानी मेकअप करें उतना अच्छा, हर चीज़ आपका अच्छा होना चाहिए। यानी सोलह श्रृंगार जो हिंदू धर्म में माना जाता है वो आपको पूरा करना चाहिए इस दिन। और करवा चौथ करने से स्पेशली मैं आपको ये बोलूँगी कि आप अपने पार्टनर को ये एहसास दिलाते हो कि आप उसके लिए बहुत कुछ कर सकते हो और उसके लिए फास्ट रख सकते हो, उसके लिए प्रे कर सकते हो। तो इसलिए आपके पार्टनर को आपके प्रति ज़्यादा प्यार यानी ज़्यादा अच्छा लगता है, आपके प्रति ज़्यादा जो बोलते हैं क्या प्यार आता है। तो उम्मीद है आज का वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। और इस करवा चौथ जो है आ, हमारा करवा चौथ जो इस बार होगा वो होगा आपको चार नवंबर को। और इसका आ, पूजा मुहूर्त है वो है पाँच बज के से स्टार्ट होता है, पाँच बजने से लेके छः बज के अड़तालीस मिनट तक, यानी फाइव पी एम से लेके six forty six forty eight P M तक इसका जो है मुहूर्त है। चांद जो है आपका निकलेगा इस बार शायद आठ बजे यानी एट ओ क्लॉक को निकलेगा, सॉरी एट पी एम को। तो रात के आठ बजे इस बार चांद निकलेगी। और Karwa Chauth 2020 जो है इस बार हमारा चार तारीख को है, चार नवंबर को। तो आप लोग अच्छे से तैयारी कीजिए करवा चौथ।
तो उम्मीद है आप लोगों का आज का वीडियो अच्छा लगा होगा और आप लोगों के लिए हेल्पफुल होगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। Bye bye.